शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। कोंढाली यहाँ से 9 किलोमीटर दूर आदिवासी बहुल ग्राम घुबड़ी में 2 जुलाई की दोपहर 12 बजे के दरमियान दो छात्राओं की खेत के तालाब में डूबने से मृत्यु हो गई है, जिसकी शिकायत कोंढाली पुलिस स्टेशन में लिखाई गई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार nagpur तथा वर्धा जिले के सीमा पर काटोल तहसील के घुबड़ी गांव की विजय एडमे की बेटी भाग्यश्री कक्षा सात तथा गोमेश्वर मंगाम की बेटी अर्चिता कक्षा सात दोनों गांव के समीपस्थ सेवकराम परतेती के खेत में बने खेत तालाब में तैरते समय पानी में डूबकर मृत्यु हुई। बताया जाता है कि सेवकराम परतेती की बेटी तथा दामाद की दुर्घटना में भी मृत्यु हुई थी। उनकी बेटी तथा सेवकराम परतेती की नातिन भाग्यश्री एडमे तथा उसकी तीन सहेलियां अपने दादा के खेत पर गई थी। खेती पर से लौटते समय भाग्यश्री तथा अर्चिता दोनों खेती तालाब में तैरने के लिए उतरी। अन्य दो बालिकाएं तालाब के बाजू पर खड़ी रही। तालाब में तैरने को उतरी दोनों बालिकाएं डूबने लगी तथा चीखने लगी। तब तालाब के मेड़ पर खड़ी दोनों बालिकाएं खेत मालिक सेवकराम परतेती को दोनों बालिका पानी में डूबने की जानकारी दी। खेत मालिक सेवकराम परतेती को घटना की जानकारी मिलते ही सेवकराम परतेती भागते हुए घुबड़ी गांव में पहुंचे तथा घटना की जानकारी गांव वालों को दी। यह जानकारी गांव वालों को मिली तब घुबड़ीवासी खेत तालाब पर पहुंचे तथा खेत तालाब में तैरते समय डूबने वाली दोनों छात्राओं के तालाब के पानी में खोज की गई। दोनों को पानी से बाहर निकाला गया तथा घटना की जानकारी कोंढाली पुलिस को दी। घटना की जानकारी मिलते ही कोंढाली के थानेदार श्याम गवाने के सूचना पर एएसआई सुनील बंसोड़ और अन्य स्टाफ घटनास्थल पंचनामा कर कोंढाली प्राथमिक आरोग्य केंद्र पर शव को लाया गया, जहां प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र अधिकारी डॉक्टर बिलाल पठान ने दोनों को मृत घोषित कर शव विच्छेदन के लिए काटोल ग्रामीण रुग्णालय भेजा गया।